Delhi की जनता के जहन में अब यही सवाल उठ रहा है। कूड़े के ढेर के बीच Delhi वाले जीने के लिए मजबूर हैं। दिवाली से पहले जगह जगह कूड़े का अंबार लग चुका है। हम आपको पूर्वी Delhi की चार तस्वीरें इस वक्त आपकी टेलीविजन स्क्रीन पर दिखा रहे हैं। देखिए इन चार तस्वीरों को, कैसे जगह जगह कूड़े का ढेर लगा है, अंबार लगा है कूड़े का। जैसे जैसे दिन बढ़ रहे हैं वैसे वैसे महामारी फैलने का भी खतरा बढ़ता जा रहा है। सफाई कर्मा सफाई कर्मी अपना दुखड़ा रोने में लगे हैं, नेता एक दूसरे पर आरोप लगा रहे हैं और इन सब के बीच Delhi का कूड़ा हो रहा है।
पिछले छह दिनों से चली आ रही एमसीडी के कर्मचारियों की हड़ताल के कारण Delhi की क्या कुछ तस्वीर हो गई है, ये हम आपको दिखा रहे हैं। मैं इस वक्त मौजूद हूँ Delhi के वेस्ट विनोद नगर इलाके में और आप तस्वीरों में देख सकते हैं कि कूड़ा किस कदर बढ़ता जा रहा है। लगातार ये कूड़ा इकट्ठा हो रहा है। लोगों के घरों में अब एमसीडी की गाड़ियां नहीं आ रही, वो गाड़ियां जो उनके घरों से कूड़े को ले जाती थी, और जिसका नतीजा ये है कि जो आ, मेन रोड है, जो मेन सड़क है, उस पर कूड़ा कितना बढ़ गया है। आ, मैं कैमरा पर्सन से कहूंगी कि थोड़ा जूम करके दिखाएं कि किस कदर जो सड़क है वो लगभग आधी इस कूड़े ने घेर ली है। और जाहिर तौर पर रिहायशी इलाका है ये, इस कूड़े से तमाम सारी बीमारियां भी पनप रही हैं और तमाम तरह की दिक्कतें भी आ रही हैं लोगों को चलने के लिए। सड़क कम पड़ रही है और बदबू इतनी है जिससे यहाँ से निकलना मुश्किल हो रहा है। आपसे जानना चाहूंगी कितनी दिक्कत आ रही है, क्योंकि आधी से ज्यादा सड़क तो कूड़े ने घेरी हुई है,
जी हाँ, दिक्कत बहुत आई हुई है। वैसे भी बुखार हुआ जितने चल रहे, देखो जगह जगह डेंगू हो रहे, दिक्कत तो निकलने में बहुत ज्यादा दिक्कत हो रही, पैदल वालों को तो जगह ही नहीं है बिल्कुल भी।
निकलने में कितनी दिक्कत हो रही है
अब देखो हम जा रहे हैं स्कूल में तो दिक्कत है जाने में भी।
और घरों में कूड़ा इकट्ठा होता जा रहा है।
घरों में हो रहा, इधर उधर डाल रखा सबने, क्या करें, वो बिल्कुल रोड पे फैला रखा।
आप क्या कहेंगे, कितनी दिक्कत हो रही है क्योंकि कूड़ा?
देखिए, दिक्कत यह है कि गलियों के अंदर बेशुमार कूड़ा इकट्ठा हो रखा है और मच्छर और उनकी भरमार है। कभी भी डेंगू हो सकता है और कहेंगे भाई ये गवर्नमेंट क्या कर रही है। और सड़क आधी भीग चुकी है और इससे जरा सा है, देखिए ट्रैफिक कैसे निकल रहा है और हम कैसे निकल रहे हैं। और इस, इतना बुरा हाल है कि इतना पहले कभी नहीं हुआ।
आप आप क्या कहेंगे?
Delhi के अंदर आज देखो अंदर इतनी सड़न मार रही है, बीमारी फैल रही है, डेंगू से रोज दो चार आदमी एक्सपायर हो रहे हैं यहाँ पर, है जी, इतना बुरा हाल है। अब बताओ क्या करें यहाँ पर। आ,
बिल्कुल, तो अंदाजा आप लगा सकते हैं कि ये जो तस्वीर है ये मेन रोड की है, मेन सड़क की है, तो गलियों में अंदर कूचों में क्या हाल होगा। ट्रैफिक जाम की स्थिति यहाँ लगातार बनी होती है, जाहिर है, जिसका आ, सीधा नतीजा कहीं ना कहीं आम जनता को भुगतना पड़ रहा है। ऐसे में बड़ा सवाल यही है कि एमसीडी और Delhi सरकार की इस लड़ाई के बीच आखिर कब तक Delhi की जनता को जूझना पड़ेगा। कैमरा पर्सन सुनील के साथ गीतम श्रीवास्तव, India News, Delhi.
Delhi वासी अभी डेंगू के डंक से उबर भी नहीं पाए थे कि राजधानी Delhi की सड़कों पे जगह जगह फैला हुआ कूड़ा लोगों की परेशानी का सबब बन चुका है। इस समय मैं मौजूद हूं कड़कड़डूमा कोर्ट के ठीक पीछे वाली रोड पे, भीकम सिंह कॉलोनी के सामने ये कूड़े का जो अंबार है वो आप साफ तौर पे देख सकते हैं। कूड़े की अगर बात की जाए तो पूरा जो कूड़ा है वो सड़ चुका है और इसकी बदबू से जो पूरा इलाका है, जो आसपास का जितना भी इलाका है वो खासा वहां पे रहने वाले लोग खासे परेशान हैं इसकी बदबू से। आप देख सकते हैं किस कदर कूड़ा लगातार यहाँ पे सड़ रहा है, लेकिन इस कूड़े को उठाने के लिए यहाँ पे सफाई कर्मचारी नहीं पहुंच रहे हैं। साथ ही अगर इस कूड़े के आसपास के इलाके की बात की जाए तो ठीक इस कूड़े के पचास मीटर की दूरी पर सरकारी अस्पताल है और कूड़े के सामने भीकम सिंह कॉलोनी है, जहां पे जो जो गरीब परिवार हैं वो यहाँ पे रहते हैं। सामने देख सकते हैं कि बच्चे यहाँ पे खेल रहे हैं, खाने पीने का सामान भी सामने ही यहाँ पे बन रहा है, अंगीठी जलाई जा रही है ताकि खाने पीने का सामान बनाया जा सके। लेकिन जिस तरीके से कूड़े की जो बदबू है उससे जो यहाँ से गुजरने वाले जितने भी लोग हैं वो खासे परेशान हैं। जो सफाई कर्मचारी हैं वो लगातार हड़ताल पे हैं। उनकी ये डिमांड है कि Delhi सरकार जब तक उनकी जो मांग है वो नहीं मान लेती तब तक ये कूड़ा इसी तरीके से रोड पे पड़ा रहेगा और सड़ता रहेगा। सफाई कर्मचारियों की मांग की बा, बात की जाए तो उनका उनका ये कहना है कि Delhi सरकार जब तक उन्हें समय पर वेतन नहीं दे देती और एरियर जब तक उन्हें नहीं मिल जाता तब तक ये कूड़ा इसी तरीके से सड़कों पर पड़ा रहेगा और सड़ता रहेगा। तो जाहिर तौर पे अगर ये कूड़ा इसी तरीके से Delhi की सड़कों पर पड़ता रहा तो जाहिर तौर पे आने वाले दिनों में लोगों को कई गंभीर बीमारियां होने का डर है। कैमरामैन नौशाद के साथ रजनीश शर्मा, Delhi, India News. इस वक्त मैं मौजूद हूं विश्वासनगर इलाके में। विश्वासनगर इलाके की अगर बात की जाए तो आप देख सकते हैं कूड़ा किस तरीके से यहाँ पे पूरी तरीके से फैला हुआ है। ये कूड़ा इतना ज्यादा हो गया है कि धीरे धीरे ये कूड़ा जो आ, मेन सड़क है यहाँ तक पहुंच रहा है और लोगों को यहाँ से आने जाने में काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। इस कूड़े की अगर बात की जाए तो पानी इस कूड़े पे पड़ चुका है और जिसके कारण ये कूड़ा पूरी तरीके से सड़ चुका है। हम खुद भी यहाँ पे खड़े होकर जो रिपोर्टिंग नहीं कर पा रहे हैं क्योंकि बदबू इतनी ज्यादा है कि यहाँ पे एक मिनट भी खड़ा होना काफी जो है मुहाल है। इस कूड़े के आसपास के इलाके की बात की जाए तो रिहायशी इलाका है, गरीब परिवार यहाँ पे रहते हैं और छोटे छोटे बच्चे यहाँ पे खेलते हैं। आप देख देख सकते हैं किस किस तरीके से छोटे छोटे बच्चे यहाँ पे खेल रहे हैं। लेकिन इस अगर ये कूड़ा इसी तरीके से यहाँ पे लंबे समय तक पड़ा
दशहरे के बाद दिवाली का इंतजार, लेकिन राजधानी Delhi में जिधर देखिए उधर आपको कूड़े का अंबार दिखाई देगा। अलग अलग जगहों की तस्वीरें हमने आपको दिखाई। दो सहयोगी इस वक्त हमारे साथ जुड़ चुके हैं। मयूर विहार फेज वन से गीतम हमारे साथ जुड़ चुकी है और साथ ही शाहदरा ईस्ट एम सी डी के दफ्तर से अजीत भी हमारे साथ जुड़ चुके हैं। गीतम के पास रुख करेंगे। गीतम, अलग अलग जगहों की तो हमने तस्वीरें देखी, मयूर विहार फेज वन की हालत आपने क्या देखी, वो तस्वीरें आप दिखा सकती हैं तो जरूर दिखाएं।
बिल्कुल राकेश, जिस तरह से पिछले छह दिनों से एमसीडी के कर्मचारी हड़ताल पे हैं, उस उससे क्या कुछ Delhi का हाल हो गया है ये मैं आपको दिखा रही हूँ। मयूर विहार फेज वन की ये तस्वीर है और बेहद पॉश इलाका माना जाता है Delhi का, रिहायशी इलाका है, सोसाइटीज यहाँ बनी है, लोग यहाँ पर रहते हैं, लेकिन आप देखिए कि कूड़ा किस कदर फैला हुआ है।
जी
लगभग आधी सड़क घेरी हुई है, बहुत सारी दिक्कतें आ जाती हैं, ट्रैफिक जाम की स्थिति बनती है, साथ ही साथ यहाँ से निकलना मुश्किल होता है राकेश, खासतौर पे जिस तरह से बीमारियां पनपती हैं इस कूड़े की वजह से।
जी चलिए गीतम, आपके पास लौट कर आएंगे। तो मयूर विहार फेज वन की तस्वीर आपने देखी और शाहदरा का रुख कर लेंगे। इस टाइम सीडी दफ्तर के पास अजीत हमारे साथ जुड़े हैं, उनके साथ कुछ लोग भी हैं। अजीत, उन लोगों से बात भी कर लीजिए। और जिस अंदाज में तो ये लड़ाई खिंच रही है, चल रही है, ये तो लंबी खिंचने के आसार है लड़ाई के।
बिल्कुल साफ तौर पर है, अगर हम पूरी तरह नजारा दिखाएं हम तो आप देख सकते हैं यहाँ पर मैं कैमरामैन से अनुरोध करूंगा कि वो नजारा दिखाएं कि किस हिसाब से हाथों में लोग जो है पुतला लिए हुए हैं और अर्थियां निकाल रहे हैं सरकार के खिलाफ और सब तरह से कोशिश कर रहे हैं, विरोध उनका दर्ज कर रहे हैं। विरोध दर्ज करते हुए ये कह रहे हैं कि जो उनके साथ अनियमितता बरत रही है सरकार, उसका वो विरोध करते हुए नजर आएंगे और साथ में पुतला उनके साथ लेके और साथ में हम दिखाना चाहेंगे यहाँ पर जिस कूड़ों का ढेर है।
जी
और ये सबसे बड़ी बात है कि एमसीडी का खुद।
चलिए चलिए अजीत अजीत चलिए फिलहाल आप दोनों का हमसे जुड़ने के लिए, बातचीत के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। तो Delhi में जिधर देखिए उधर कूड़े का अंबार। अब सवाल यह है कि Delhi की हालत के लिए जिम्मेदार कौन है, तस्वीर सुधरेगी भी क्या?